बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज मैं आपको Cylindrical projection की तीनों टाइप्स और उनके Merits और Demerits और उनके करेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताऊंगी। कॉन्सेप्ट पहले जो है वो मैं आपसे शेयर कर चुकी हूँ, थोड़ा सा रिव्यू उसका कर लेते हैं। इस डायग्राम को देखें, ये Cylindrical projection का कॉन्सेप्ट है कि एक ग्लोब लिया जाता है और उसके ऊपर कागज़ का एक सिलेंडर बनाकर चढ़ा दिया जाता है। इस ग्लोब के अंदर रोशनी की जाती है। इस ग्लोब में मौजूद खतूत तूल बल्द और अर्ज़ बल्द का साया इस कागज़ के सिलेंडर के ऊपर पड़ता है। जहाँ जहाँ साया पड़ता है वहाँ पर निशानात लगा लिए जाते हैं और फिर इस सिलेंडर को एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक काट कर जब हम हमवार सतह के ऊपर बिछाते हैं तो आपको लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स इसमें कुछ इस तरह से नज़र आएंगे। ये जो लंबी लाइनें हैं ये लॉन्गिट्यूड्स और ये जो इस तरह से उफ़की लाइनें हैं ये लैटिट्यूड्स या खतूत अर्ज़ बल्द इस तरह से जो है वो आपको नज़र आते हैं। अब Cylindrical projection जो है इसकी तीन इकसाम हैं: simple cylindrical projection, cylindrical equal area projection और मर्केटर प्रोजेक्शन। अब वन बाय वन जो है वो इन तीनों तरह के प्रोजेक्शन की करेक्टरिस्टिक्स और इनकी खूबियाँ और खामियाँ मैं जो है वो आपके साथ डिस्कस करती हूँ। ये जो आपको स्केच नज़र आ रहा है, प्रोजेक्शन ड्रॉ हुआ हुआ नज़र आ रहा है, ये सादा Cylindrical projection है जिसको हम सिंपल Cylindrical projection कहते हैं। इसको बनाना बहुत आसान है। इस प्रोजेक्शन में आ, को बनाने का जो फार्मूला है उसमें हम रिड्यूस रेडियस ऑफ अर्थ या ज़मीन का तख़फ़ीफ़ शुदा रदास जो है वो लेते हैं। वो मैंने सारा आपको एक लेक्चर में जो है वो बताया था कि उसका फार्मूला है R R is equal to A R E multiply scale. फिर हम लेंथ ऑफ इक्वेटर निकाल लेते हैं। लेंथ ऑफ इक्वेटर निकालने के बाद इस लेंथ ऑफ इक्वेटर यानी ज़ीरो डिग्री को बेस बनाकर इससे ऊपर और नीचे लैटिट्यूड्स लिए जाते हैं और इसी तरह से इसके मशरिक़ और इसके मगरिब में लॉन्गिट्यूड्स ले लिए जाते हैं और फिर इन सब को आपस में मिला मिलाने से आपको इस तरह की जो है वो प्रोजेक्शन ड्रॉ जो है वो मिल जाएगी ड्रॉ हुई हुई। अब इस प्रोजेक्शन की खूबियाँ ये हैं कि एक तो इसको बनाना बड़ा आसान है, दूसरा अगर हम इस प्रोजेक्शन में पैमाने का देखें तो ख़त इस्तवा जो ये ज़ीरो डिग्री है इसके करीब जो है इक्वेटर के करीब करीब के इलाकों का पैमाना बिल्कुल ठीक रहता है, लेकिन जो जो हम इक्वेटर से ऊपर जाते जाते हैं ख़त इस्तवा को छोड़कर इस्तवाई इलाकों की तरफ या मिडल लैटिट्यूड एरियाज़ की तरफ जाते हैं तो पैमाने में बिगाड़ आ जाता है। वजह इसकी ये है कि इसमें खतूत अर्ज़ बल जो हैं, वो ख़त इस्तवा से लेकर एक्सट्रीम 90 डिग्री नॉर्थ और नीचे आप 90 डिग्री साउथ पे चले जाएँ तो यहाँ तक इस ख़त की लंबाई जो है, यानी जो लंबाई zero degree centigrade zero degree sorry ख़त इस्तवा वाले ये ख़त की है, वही लंबाई नब्बे डिग्री वाले की है। यानी ज़ीरो से लेकर ख़त इस्तवा से लेकर कुतुबी इलाकों तक जितने भी लैटिट्यूड्स हैं, उनकी लंबाई एक सी रहती है। हालाँकि हकीकत में ऐसा नहीं है। जो जो ख़त इस्तवा से फासला बढ़ता जाता है तो ये जो दायरे हैं ख़तूत अर्ज़ बल्द वाले, इनकी लंबाई कम होती जाती है, यानी ये दायरों का साइज़ छोटा होता जाता है। जबकि सादा Cylindrical प्रोजेक्शन में ख़त इस्तवा से लेकर ऊपर तक ये एक ही लेंथ है लाइन की। आ, तो इस इसमें क्या होता है फिर कि जो इस्तवाई इलाकों के प्रोजेक्शन हैं ये इसके ऊपर ठीक नहीं बनते। ना तो इस प्रोजेक्शन को हम मसावी रकबा कह सकते हैं और ना ही सही शक्ल कह सकते हैं। यानी इसमें रकबा भी मुतासर होता है उन ममालिक का जिनको हम ड्रॉ करते हैं और उनकी शक्ल भी जो है वो डिस्टर्ब होती है। अगर हम आ, किसी इलाके की प्रोडक्शन शो करनी हो तो वो इस प्रोजेक्शन पर बड़े अच्छे तरीके से जो है वो शो हो जाती है। जैसे अगर मिसाल के तौर पर दुनिया में चावल की पैदावार के इलाकों को दिखाना हो तो ये प्रोजेक्शन जो है वो काफ़ी मुनासिब रहता है। अब ये जो जितने भी इसके बारे में मैंने आपको सादा Cylindrical प्रोजेक्शन के बारे में बताया है, यानी इसके अगर हम खूबियाँ इसमें देखें तो एक तो ये कि ये बनाना आसान है। इस प्रोजेक्शन में पैमाना ख़त इस्तवा की पर जो है वो बिल्कुल दुरुस्त रहता है। इस्तवाई इलाकों का नक्शा जो है इसके ऊपर मसावी रकबा और सही शक्ल बनता है और किसी भी चीज़ की प्रोडक्शन इसके ऊपर ठीक बनती है। और अगर हम इसके डीमेरिट्स की तरफ आएँ, इसकी खामियों की तरफ आएँ, तो जूँ जूँ ख़त इस्तवा से फासला बढ़ता जाता है तो रकबे में और शक्ल में जो है वो बगाड़ आना जो है वो शुरू हो जाता है। मंतका मोतदिला और कुतुबी इलाकों के नक्शों की तैयारी के लिए ये पैमाना बिल्कुल ये जो प्रोजेक्शन है ये बिल्कुल जो है वो गैर मुनासिब है। इस प्रोजेक्शन को हम ना तो मसावी रकबा कह सकते हैं, ना ही मसावी शक्ल कह सकते हैं मासवाए ख़त इस्तवा के करीब के इलाकों को। इस प्रोजेक्शन पर कुतुबी इलाके जो हैं वो ज़ाहिर नहीं किए जा सकते।
और इस प्रोजेक्शन में जो खतूत तूल बल्द और अर्ज़ बल्द हैं, वो आप शक्ल में भी देख रहे हैं कि वो एक मुरब्बा शक्ल में चलते हैं और एक दूसरे के अमूदन काटते हैं। हालांकि ग्लोब पर ये इस तरह नहीं खींचे जाते। जो आपके खतूत अर्ज़ बल्द होते हैं वो हम मरकज़ दायरों की सूरत में होते हैं और खतूत तूल बल्द जो हैं वो जाकर कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी पर मिलते हैं। हालांकि इस प्रोजेक्शन पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। खतूत तूल बल्द को अगर हम देखें तो तमाम के तमाम जो हैं वो ख़त इस्तिवा के बराबर चलते हैं। ग्लोब पर हम जू जू कुतुबैन की तरफ जाएँ तो उनकी लंबाई कम होती जाती है। दुनिया का नक्शा अगर हमने बनाना हो तो इस प्रोजेक्शन के ऊपर बिल्कुल ठीक जो है वो नहीं बन सकता। अब दूसरी जो इसकी टाइप है वो है Cylindrical मुसावी रकबा projection, cylindrical equal area projection. जैसे कि इसके नाम से शो हो रहा है कि ये ऐसा प्रोजेक्शन है जो कि सादा Cylindrical प्रोजेक्शन से थोड़ा मुख्तलिफ है और इसमें जो खतूत अर्ज़ बल्द का आपस का दरमियानी फासला है वो ख़त इस्तिवा से फासला बढ़ने के साथ साथ कम होता जाता है, इसलिए इसको हम मुसावी रकबा प्रोजेक्शन कहते हैं। यानी इसके ऊपर किसी चीज़ का रकबा अगर शो करना हो तो वो ठीक तरीके से हो सकता है। लेकिन अगर हम तूल बल्द का देखें तो उसका दरमियानी फासला बिल्कुल वैसा ही रहता है जैसा कि सादा Cylindrical प्रोजेक्शन में है, यानी उनका दरमियानी फासला जो है वो यकसा ही रहता है, जिसकी वजह से इस प्रोजेक्शन के ऊपर जो शक्ल है उसमें बिगाड़ जो है वो आ जाता है। मैं आपको इस प्रोजेक्शन की जो डायग्राम है वो दिखाती हूँ। ये है, ठीक है। अब ये देखें, इसमें तूल बल्द बिल्कुल वैसे ही है जैसे सादा Cylindrical प्रोजेक्शन में है, जबकि अर्ज़ बल्द जो हैं वो फासला ख़त इस्तिवा से बढ़ने के साथ साथ उनका आपस में फासला जो है वो कम होता गया है। अच्छा जी, इस प्रोजेक्शन की खूबियाँ जो हैं वो ये हैं कि इस प्रोजेक्शन को हम मुसावी रकबा प्रोजेक्शन कह सकते हैं क्योंकि इसमें रकबा जो है वो ठीक ठीक जो है असल रकबे के बराबर ही आता है। इस्तिवाई इलाकों के नक्शे अगर मुसावी रकबा प्रोजेक्शन पर बनाए जाएँ तो सही शक्ल और मुसावी रकबा ही जो है वो रहते हैं। खतूत तूल बल्द और अर्ज़ बल्द एक दूसरे को ज़ाविया कायमा पर काटते हैं और सब आपस में बराबर होते हैं। अमूमन सियासी तकसीम के नक्शे अगर इस प्रोजेक्शन पर तैयार किए जाएँ तो काफ़ी मुनासिब रहते हैं। चावल, गन्ना, रबड़, मंतका हारा के इलाकों की पैदावार दिखाने के लिए भी ये प्रोजेक्शन मौजूद है।
खामियाँ अब इसमें यह है कि कुतुबी इलाकों की जानिब इस प्रोजेक्शन में खतूत अर्ज़ बलद का दरमियानी फासला कम होता जाता है और शक्लें बिगड़ जाती हैं, इसलिए इसे तरजीह नहीं दी जाती। ये अभी मैंने आपको इस डायग्राम में भी दिखाया कि ये देखें, अगर हम ख़त इस्तिवा से ऊपर की तरफ जाएँ तो ये कुतुबी इलाकों के करीब ये सिक्सटी और नाइन्टी वाला देखें, इसमें फासला बहुत कम रह गया हुआ है। इस प्रोजेक्शन में ख़त इस्तिवा से दूर अर्ज़ बलद के साथ पैमाना बढ़ जाता है। तमाम खतूत अर्ज़ बलद की लंबाई ख़त इस्तिवा के बराबर हो जाती है, हालांकि ग्लोब पर ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये पहले भी बात आपको मैंने बताई है। इस प्रोजेक्शन में पैमाना खतूत तूल बलद के साथ शुमाल जनूबन कम हो जाता है। थर्ड इसके टाइप है मर्केटर प्रोजेक्शन। मर्केटर प्रोजेक्शन को हम सही सिम्त प्रोजेक्शन जो है वो कहते हैं, क्योंकि इसके ऊपर जो डायरेक्शन है, सिम्त है, वो ठीक ठीक जो है वो रहती है। मर्केटर प्रोजेक्शन को आमतौर पर दो तरीक़ों से बनाया जाता है। एक इसके लिए ग्राफिकल मेथड है और एक मैथमेटिकल मेथड है। जो ग्राफिकल मेथड है इसमें ज्योमेट्री का तरीका इस्तेमाल करते हुए इसको ड्रॉ किया जाता है, और जो मैथमेटिकल मेथड है उसमें एक टेबल जो है वो दिया जाता है। उस टेबल में खतूत अर्ज़ बलद का दरमियानी फासला जो है वो लिखा गया है और वो आपको टेबल प्रोवाइड किया जाता है और उस टेबल को इस्तेमाल करते हुए आप मर्केटर प्रोजेक्शन जो है वो ड्रॉ करते हैं। मर्केटर प्रोजेक्शन की शक्ल कुछ इस तरह से जो है वो बनती है। अब इस प्रोजेक्शन में जो खूबियाँ हैं वो ये हैं कि मर्केटर प्रोजेक्शन जो है वो सही सिमतों का इजहार करते हैं, इसलिए इसको सही सिमत प्रोजेक्शन भी कहते हैं। इस प्रोजेक्शन को बनाना बड़ा आसान है, अगर टेबल मुहैया हो तो इसकी तैयारी में मज़ीद सहूलत हो जाती है। ये सही सिमत प्रोजेक्शन हो है, इसलिए समंदरी रों, दायमी हवाओं, बहरी शाहराहों, हवाई रास्तों को दिखाने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। मर्केटर प्रोजेक्शन सही शक्ल भी है, इसलिए आलमी नक्शों की तैयारी में ख़ास कर जब इनकी दुरुस्त शक्ल दिखाना मकसूद हो तो इसको बखूबी इस्तेमाल करते हैं। अब खामियाँ इसकी ये है कि इस प्रोजेक्शन में कुतुबी इलाकों के नक्शों की तैयारी जो है वो नहीं हो सकती। असल रकबे से दस गुना बड़े जो हैं वो नज़र आएंगे अगर आप बनाएंगे इसको, इसलिए इसको हम मुसावी रकबा प्रोजेक्शन नहीं कह सकते। ख़त इस्तिवा से शुमाल और जनूब के जानिब खतूत अर्ज़ बलद का दरमियानी फासला बढ़ता जाता है। ये देखें यहाँ पर ये क्लोज़ है और जो जो ख़त इस्तिवा से फासला बढ़ रहा है तो खतूत अर्ज़ बलद का दरमियानी फासला भी बढ़ता जा रहा है और इस फासला बढ़ने की वजह से इसके ऊपर ठीक तरीके से नक्शा तैयार नहीं हो सकता। जो कुतुबी इलाके के नक्शे हैं इस प्रोजेक्शन के ऊपर बनाना जो है वो मुमकिन नहीं रहता।
ये प्रोजेक्शन जो है वो ज़्यादातर बहरी चार्ट और एटलसी नक्शों की तैयारी में भी इस्तेमाल होता है। अब इस प्रोजेक्शन में एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये आपको इधर लिखा हुआ भी नज़र आ रहा है, रम्ब लाइन, ठीक है, इसको लेक्सोड्रोम या रम्ब लाइन कहते हैं, ये जो आपको नज़र आ रही है। अब ये लेक्सोड्रोम या रम्ब लाइन का मतलब ये है कि अगर हम मर्केटर प्रोजेक्शन में किसी दो मुकामात को मिलाता हुआ एक ख़त मुस्तकीम खींचते हैं तो वो तमाम ख़तूत अर्ज़ बलद को एक ही ज़ाविये पे काटता है। जैसे कि इस डायग्राम में एक ख़त खींचा गया है, ठीक है, सीधा ख़त, तो इसके नीचे जितने भी ख़तूत अर्ज़ बलद आ रहे हैं ये तमाम अर्ज़ बलद को एक ही एंगल पे जो है वो काट रहे हैं। इसका मतलब ये है कि इस नक्शे पर दो मुकामात को एक सीधे हाथ से मिला देने से सही रुख या सही डायरेक्शन जो है वो मालूम हो सकती है। तो इस लाइन को जो है फिर हम रम्ब लाइन या लॉक्सोड्रोम कहते हैं। बहरी जहाज़ रान जो है वो इसी नक्शे को इस्तेमाल करते हुए जो है वो ख़त मुस्तकीम में खुले समंदरों में सफ़र करते हैं। अदरवाइज़ समंदरों में तो कोई डायरेक्शन नहीं होती तो भटकने का ख़दशा होता है, लेकिन इस प्रोजेक्शन को इस्तेमाल करते हुए जो है वो एक ख़ास डायरेक्शन में बिल्कुल सीधा जो है वो बहरी जहाज़ों को अपने सफ़र पर गामज़न रखते हैं और अपना रास्ता भटकने नहीं पाते। अब इस प्रोजेक्शन को हमने इसकी तीनों टाइप्स के मेरिट्स और डीमेरिट्स जो हैं वो आज डिस्कस किए हैं। इससे यही पता चलता है कि ये प्रोजेक्शन जो है वो ख़त इस्तिवा के करीब के इलाकों के नक्शे बनाने के लिए बेहतरीन है और ख़त इस्तिवा से फासला बढ़ते बढ़ने पर जो है इसमें बनाए गए नक्शों में जो है वो फिर ख़राबी आना शुरू हो जाती है। किसी की शक्ल ख़राब आएगी तो किसी प्रोजेक्शन में सिमत का जो है वो रकबे का फ़र्क आ जाएगा, किसी में शक्ल का जो है वो फ़र्क आ जाएगा। अब जो इसमें रम्ब लाइन का मैंने आपको बताया है, अक्सर वाइवा में एग्ज़ामिनर रम्ब लाइन के बारे में पूछते हैं, तो इसको क्लियर कर लें आप। एक दफ़ा मैं फिर बता देती हूँ कि रम्ब लाइन ऐसी लाइन को कहते हैं कि जब हम मर्केटर प्रोजेक्शन पर कोई भी दो पॉइंट लेते हैं और उन दो पॉइंट्स को आपस में हम एक सीधी लाइन से मिलाते हैं, तो जो जिस ख़त से मिलाते हैं वो ख़त उन तमाम अर्ज़ बलद को एक ही एंगल पे काटता है, जिससे ये बात साबित होती है कि अगर हम दो पॉइंट्स ले लें और एक सीधा ख़त जो है वो मिलाएं उन दो पॉइंट्स पे, तो हम एक ख़ास सीधी डायरेक्शन में जो है वो रहेंगे।
तो इसी असूल को जहन में रखते हुए बहरी जहाज़ रान जो हैं वो सफ़र करते हुए मर्केटर प्रोजेक्शन के ज़रिए से जो है वो समंदरों में सफ़र करते हैं ताकि वो भटके ना और सीधा अपनी एक ख़ास डायरेक्शन में जो है वो सफ़र पर रहें और सफ़र को जो है वो पूरा करें। तो आज मैंने आपको तीनों टाइप के जो आपके प्रोजेक्शन थे, cylindrical projection, conical और ज़ेनिथल, उनको डिटेल से, उनकी टाइप्स, उनके पीछे क्या कॉन्सेप्ट हैं, उन उनकी हर टाइप की क्या खूबियाँ और खामियाँ हैं और वो पर, उन प्रोजेक्शंस पर कौन कौन से इलाकों के नक्शे ठीक ठीक बन सकते हैं, उनके बारे में डिटेल से जो है वो बताया है। उम्मीद है कि आपको बड़ी अच्छी समझ आ गई होगी। ध्यान से जो है वो इन लेक्चर्स को सुने जो मैंने आपको प्रोजेक्शन के बारे में दिए हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको फिर ड्रॉ करना जो है वो सिखाऊंगी। उसके लिए आपको अच्छा सा ज्योमेट्री बॉक्स, एक पेंसिल, शार्पनर, रेज़र, कंपास और एक स्टील स्केल की जो है वो ज़रूरत होगी ताकि आप उसको अच्छे से जो है वो ड्रॉ करना सीख जाएं। तो इंशाल्लाह जो मेरा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें मैं आपको प्रोजेक्शंस को ड्रॉ करना सिखाऊंगी कि एग्ज़ाम में आपको इन प्रोजेक्शन का जो क्वेश्चन आता है उस क्वेश्चन को आप फिर किस तरह से सॉल्व करते हैं। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इन तमाम प्रोजेक्शंस के बारे में जितने भी वाइवा क्वेश्चंस हैं उनको भी ध्यान से जो है वो किया करें। साथ साथ कोई प्रॉब्लम आता है, समझ नहीं आती तो मुझसे पूछें कमेंट बॉक्स में या मुझसे व्हाट्सएप पर भी आप जो है वो पूछ सकते हैं। तो इंशाल्लाह आपका जो भी क्वेश्चन होगा उसका जवाब देने की मैं कोशिश करूँगी और आप भी पूरी कोशिश करें कि ध्यान से इन सारे प्रैक्टिकल्स को सीखें और इंशाल्लाह जब मैं ड्रॉ करना सिखाऊं तो वो भी मेरे साथ साथ ड्रॉ करें। ओके स्टूडेंट, अल्लाह हाफिज़।